वेल्कम बेग फ्रेंट्स मैं हूँ जुल दोस्तों आज हम लोग तीन टोकन यह तीन को पर टेक्निकल करने वाले हैं एक तो है एकसरपी यानिके रिपल एक है स्टेलर यानिके एकसलम और एक है टोन यानिके टीरेक्स दोस्ते इदर जो भी बुल्रन हम देख पा रहे हैं 2021 में जो मार्केट में तेजी दिख रही है जिन भी टोकन को भी प्रफॉर्म करते हुए देख पा रहे हैं सभी ने लगबग 2x 3x 5 5x 10x तक का रिटरन अलड़ी दे दिया है लेकिन अभी इन तीन टोकन की बात करें जिसकी आज इन्हों टेक्नेकल करने वाल है इनमें कहीं नहीं कहीं अभी वह रैली देखने को नहीं मिली हाला कि रिजटी पेर के अंदर देखा जाए तो प्रिवियस हाई को इन्हों ने ट की नजर इन को पर रहती है कि इनके परफॉर्मेंस कैसी होने वाली इनका टागेट कहां तक अचीव कर सकता है तो इनके बीच में आज हम लोग दोस्तों टेक्निकली समझने कोशिच करेंगे चार्ट के अंदर कि कहां तक प्राइज जा सकता है और अकर ड्रॉप होता तो कि लेवल तक हम वेट कर सकते हैं इसके बाद हमें एक्जिट हो जाना चाहिए कि नहीं हो जाना चाहिए तो यह इन सारी टॉपिक के उपर आज हम लोग बात करेंगे दोस्तों और दोस्तों यह टेक्निकल हम लोग पूरा यूजडिटी को पर करने वाले हैं अहला कि बीटीसी में तभी मुवमेंट हुई नहीं है लेकिन चुकि बीट्कॉइन का प्राइस काफी हाई पर है और बीटीसी पेर इधर परफॉर्म नहीं कर पा रहा है जब भी बीटीसी में में कहीं नहीं बांस बैक देखने को मिलेगा तो मैं आप सभी को अपडेट ज़रूर करूँगा हाला कि अभी यूजडीटी पेर में कमाने का मौका है तो इस मौके को बिल्कुल मत गवाईए और लास तक इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा और पहली बार अगर मिले चैनल पर विजिट कर रहा है तो प्लीज मिले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे वीडियो अगर प सकते हैं क्रिप्टो से रेटेट टेकनिकल से रेटेट कुछ भी आप मुझसे पूछ सकते हैं मैं सभी को रिपलाई करने के कोशी से करता हूं साथी सथ टुटर में भी मुझे फॉल्यो कर ले तो इस्क्रीन पर भी दोस्तों आपको डिस्प्लेए हो रहा होगा वहां पर में भी आपको लिंक मिल जाएगी तो बहुत जादे लेट नहीं करते दोस्तों सुरू करते हैं आज का टॉपिक को सीधे आपको ले चलता हूं स्क्रीन पर और समझ देते हैं इन तीन कोई के टेकनिकल को और समझते हैं कि कैसा पाफॉरमेंस होने वाला है तो दोस्तों हम ल करता सकता है इसके रहली कहां तक हो सकती है तो इसके बारे में थोड़ा सा आपको एक्स्प्राइन करने की कुछिस करता हूं चार्ट में और बैसिकली यह डेली चार्ट है और हम लोग थोड़ा सा लॉंग टर्म विजन को देखते हुए आनलसस करेंगे कि प्राइज का उमीद कर सकते हैं XRP लेकर का विखकी काफी लोग IP प्रस्प्राइज कहां तक है और कहां तक इसका टार्गेट हो सकता है तो दोस्तों यह है डेली चार्ट और डेली चार्ट में आप देखने है और यह भी प्राइज को ब्रेक नहीं कर पाया और यहां से रीटेस्ट कर रहा है नीचे के तरब देख पा रहा है यह यहां से और ह amaoshi अटो कि ऊवखाएं कि बीटनी पिसके है कि तो इसको सब्सक्रांइक तो को थोड़ा संप में इस तो यह पहले हम केंडिल को स्केस करते हैं और तब से क्लियर मिलेगा कि प्रेश ए तो सबसे मुंसद रही है कि हनि करते दो जैसे कि विकाल जो तार्ट प्रैक राया और यहां से अपर Gai अब और ओपर कि अगर राइंस का बात करें जिस लैवल को ब्रेक करने का ख़ाए उपर के रैली दिखाई है एक रही स्टेनस यहां पे अगर ड्रोड करें कि एक लेवल ही हो गया और एक नीचे के लेवल की बात करें तो कर दो तो तो बैसिकली दोस्तों क्या है कि प्राइज जो है इस रेंज के अंदर एक रेंज था कभी बीच में रेंज ब्रेक भी हुआ था कि मैक्सिमवम टाइम इस रेंज के अंदर ही प्राइस की मुंवेंट हो रहे थी ने बात करें तो अगर इस आपर ब्रेक आउट द्या रहा है तो यह तीस को यह ब्रेक आउट मिला अधर इस एक ही चैनल कमें प्राइस की मोमेंट हो रही थी तो अभी आप देख पार है दोस्तों यह जो एरिया था यानि कि यह जो कैंडल बनी थी यह पांच में 2008 की कैंडल है जिसने की 1.49780 का हाई बनाए था और वही हिस्ट्री यहाँ पे फिर से रेपीट हुई यानि कि यह कैंडल बनी है आपकी 10 अप्रेल 2021 को से सीम एरिया प्राइज हिट हुआ है तो आप देख पा रहे हैं अब एक हई यह बना हैं अब एक हाई यह बना है तो यह सेम हाई बना है और प्राइज अब देख रहे हैं एक रेक्टेंगल चैनल ब्रेक आउट हुआ और प्राइज ने जम किया है तो अब थोड़ा सा हम लोग देखते हैं कि आगे एक सीन क्या हो सकते हैं तो लडी अपने हाई को टेच कर चुका है जो प्रीएस था असका मों अफे को पहुंच चुके हैं एक बार हम लोग टोड़ा सा डेटा देख लेते हैं एक्स्री का कोईन मार्केट के अंडर तो यह हम लोग आगे क्वान मार्केट कैप में XRP पे में थोड़ा से क्लिक कर लेते हैं इसका डेटा समझ दे के कुछिश करते हैं लोग आ चुक्ए है एक्सर्पी के पेज़ पे कोई मार्केट कैप में आपको यहां पर सारी इंफोर्मिशन मिल जाएगी तो यहां पर आप चार्ट देख सकते हैं तो अभी हम लोग इस लेवल पर हैं यहां पर 1.36 के लेवल पर है और यहां पर आप देखरें जो प्रिविय तो डिटेल थोड़ा से देख लेते हैं तो यह करेंट प्राइस सो कर रहा है कॉर्ण मार्केट कैप के अकॉर्डिंग 1.36 के 24 आवर्स का हाई लो निस अब डॉलर से 1.25 डॉलर का लो रहा है और 1.49 का हाई रहा है यह 24 आवर्स की बात है नंबर फॉर रैंकिंग करता है दोस्तों यह कोई अभी काफी नीचे स्लिप हो गया था लेकिन रैंक को इसमें उपर इंक्रीज किया है जब से प्राइस उपके तरफ परफॉर्मेंस दे रहा है इसके बात अगर यहां पर बात करे जो इसेवन डेस के लो हाई कि देख लाते सेवन डेस पहले 0.634 डॉलर पर टेड हो रहा था और सब्सक्रीज का लो कि बात करें तो 0.4265 का लो है और 1.49 का लो कि बात करें तो 0.2449 का लो है और रहा है 1.49 और 52 weeks की low high के बात करें तो 0.1742 का low रहा है और high जो रहा है 1.49 और all time high के अगर बात करें दोस्तों तो 3.84 यहनि 4 डॉलर के आसपास का यह high रहा है 3 साल पहले का data है यहनि कि 4 January 2018 का data है इस समय प्राइज ने 3.84 डॉलर का high बनाए था और low की बात करें दोस्तों तो 7 साल पहले जो low था जुलाई 7 2014 में यह 0.002802 का low रहा है दोस्तों अभी XRP के अंदर काफी potential है यहनि कि अभी हम देख रहे हैं सारे token अपने all time high को break कर रहे हैं अगर उस data को हम लोग लेकर चले इन सारे performance को अगर मान के चले तो अभी XRP में rally बाकी है यहनि कि 3.84 का जो high है दोस्तों अभी यहां समलोग काफी नीचे हैं काफी पीछे हैं आप देख सकते हैं तो price लगबग लगबग strong भी दिख रहा है जो भी इसकी news थी जो भी नेगटिव न्यूस थी वो सारी दूर हो चुकी है जो डेजिस्ट की न्यूस आयती जिसके प्राइस काफी crash हो गया था वो भी resolve हो गया है तो यह जो positive न्यूस आई को लेकर तो मुझे लगता है कि इसका प्राइस जो है definitely फिर से all time high को break जरूर करेगा हो सकता थोड़ा सा perspective लंबा हो सकता है long term vision को देखते हुए मैं आप से बात कर रहा हूं तो यह है दोस्तो XRP का तो इसमें बिल्कुल strong है हो सकता है थोड़ा बहुत correction देखने को मिल सकता है लेकिन फिर भी प्राइस इत्म strong है इत्म bullish है और आगे भी हम उसको और भी उपर जाते वे देख सकते हैं तो खत्रे वाली बात अभी फिरहाल तो कुछ नहीं है मैं आपको दिखा देना चाहता हूं कि दूस्तों भी प्राइस उपर है और आपको वेट करना चाहिए अगर बहुत ज़्यादा आप समझना चाहते कि प्राइस कहां तक नीचे गिर सकता है या कहां तक आपको होल्ड करना चाहिए अभी फिरहाल दोस्तों यह जो लेवल आप दिख रहा है यानि कि मैं थोड़ 291225 यह धेख रहें है प्रेक नहीं होना चाहिए किख अभी प्राइस जब और ऐनी कि तक प्रॉपर रहेऒर एस सपोर्ट चे तो और पर अभी फिरहल में ये जो लेवल है 0.91 का इसके बाद नीचे डाउनसाइड बात करें तो 0.75 का लेवल है तो अभी जब तक इन लेवल से उपर प्राइज मूव कर रहा है रिटेस्ट करेगा थोड़ा बहुत नीचे करेक्शन आएगा फिस तर प्राइज उपर जाएगा लेकिन हम सेफ साइ रह सकते हैं जब तक 0.9125 ब्रेक नहीं होता है तो इस लेवल को ध्यान रखिएगा और इसके अकॉर्डिंग आप अगर अभी बाई करके चल रहे हैं या करेक्शन के अंदर अब बाई कर रहे हैं तो आप उसको होल्ड करके चलिए डरने की बात नहीं जब तक 0.9125 ब्रेक नहीं होता है दोस्तों कि तोड़ा लॉंग टर्म विजन को लेकर चलिए आगे प्राइस डेफिनेटली जो दिख रहा है पिछला हाई ब्रेक करेगा और नया हाई जो है पांस से दस डॉलर तक जा सकता है दोस्तों एक्सर्पी तो दोस्तों अगले कोईन की बात कर लेते हैं हम लोग आ चुके है एक्सलम यूएस डिटी के चार्ट पर दोस्तों यह सारे कोईन जो हैं अभी भी इस बुलिश रेली के अंदर जो यह बुलरन चल रहा है जो मार्केट बिल्कुल आउट परफॉर्म कर रही है लेकिन यह यह अभी बिल्कुल भी उस लेवल के परफॉर्म नहीं कर पाएं जैसा कि हम और भी कोईनों में देख चुके हैं तो अभी इन कोईनों में बहुत ज़्यादा पोटेंसियल है तो डेफिनेटली आप के लिए बहुत अच्छा रिटन दे सकते हैं इस सारे कोईनों के उपर ह अभी मैं इसमें अनलेसर्स कर रहा हूं और अभी हम लोग आ चुके एक्सलम पे एक्सलम में भी काफी कुछ आगे रेली बाकी है दोस्तों तो अभी हम यहां पे एक्सलम के चार्ट पर देख रहे हैं इनका जो हाई अभी प्राइस दिमनाया है 0.65736 का हाई प्राइस दिम सब्सक्ति आप टेंड में चल रहा है अपरएं टेंड के अगर बात करें अपको थोड़ा से मैं दिखाना चाहता हूं यह देखिए यहां पर प्राइज ने यह हायर हाई बनाया था इसके बाद यहां पर हायर लो बनाया है यहां पर यहां पर यह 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 अब देख पा रहे हैं तो यह ट्रेंड चल रहा है तो लगतार प्राइज जो है हाई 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 लो बनाता हुआ प्राइस मूफ कर रहे है तो डेफिनिटली प्राइज अगर डिटिस्ट करता है तो इस लेवल तक भी आएगा फिर यहां से फिर मूफ करको उपर के निकल जाएगा तो अभी चांसेज बहुत ज्यादा है कि प्राइज ऊपर मूफ करें और थोड़ा सा भी हम लोग अगर थोड़ा से स्क्राइस करके देखते हैं यह प्राइज एक्षिल में क्या कहता है है तो यह देख रहे हैं जिसका हाई रहा है यह बात करें तो एक जन्वरी 2018 में प्राइज यहां तक गया था इसको ब्रेक करते हुए किसमें जबर दस्थ उचाल देखने के विए अग्षिल में लेकिन अभी भी इसमें रही है यह बात मैं इसलिए कह रहा हूं कि आप भी आपको एक बार मैं दिखाता हूँ कि कहां तक यह रेस्टेंस था पहले उसको ब्रेक नहीं कर पा रहा था यह अगर रेस्टेंस मान के चले दोस्तों यह है जिरो पांट्री-0937 कहीं रेस्टंस लेवल ने राइब इस रेंज के अंदर ही मुव कर रहा था यह एस एरिया से प्राइज बाहर नहीं आपा था डैफिनिटिय यहाँ पे और यहां पर प्रैस ने ब्रेक आउट दिया ब्रेक उड करने ब्रीद्इश ने कर चा चुद दि और अभी जो है करेंट्ली पॉइंट 65736 को टेच कर चुका है और इसके पिछला डेटा कर देखें कि सबसे ज़्यादा हाई अगर एक्सलम का देखना है अगर हाई एक्सलम का देखना है तो किस लेवल तक गया था यह थोड़ा सा को कॉइन मार्केट के अंदर एक्सलम का डेटा को मिल जाएगा अगर देख सकते हैं अभी हम लोग करेंट प्राइस के बात करें और चार्ट के अगरें लाइन चार्ट जो बना हुआ है इसके अभी हम लोग पीछे है जो इनका हाई है से पीछी चल लें तो इधर आप देख पा रहे हैं स्टेलर का जो करेंट प्राइजेज जिरो फंट शिक जिरो टू फाइफ का है और 24 आवर्स का हाई लोग के बात करें तो जिरो पंट फाइट फाइफ का लो राए और 0.612 का हई रहे इसके अलावा दोस्तों अगर राइं कि बात करें तो 1 20 को बढार करें तो 0.610 का हई थिकी बात करें तो zero point three five zero three का लो रहा है और 0.612 का हाई रहा है 90 देस देस की बात करे तो zero point 2294 का लो रहा है और रहे की बात करें तो बात करें February बात करने तो झेच्टो तो दोस्तों जीरो पाइंटfäh नीज जीरो फौरन और रहा है करिए औल टायम के बात करें तो 0.9381 यह त rattling साल पहले हुए था यानि जैनुरी 2018 मैं है हाइ बनाये था और लोग की बात करें तो 2014 का करें है यानि कि छह सल पहले प्राइब driver बनाइए था डबल जैरो वन टूट टू सेवन का लो रहा है यानि कि हाई अभी ऑफीern Haus वन का हाई है दोस्तों अभी जो प्राइस चला है पॉइंट सिक्स जीरो चला है यहने कि काफी पीछे हैं भी अभी काफी रैली बाकी है अगर देखना चाहिए तो तो अभी हम लोग प्राइस को काफी उपर तक जाते देख सकते हैं यह डेटा कह रहा है कोईन मार्केट कैप अभी बहुत रैली है अभी पॉइंट सिक्स पे हम लोग पहुंचे हैं तो उमीद करते हैं दोस्तों यहां पर आपको काफी अच्छी रैली देखने को मिल सकती है अभी इतने काफी पोटेंशियल है एक्सलम में एक अच्छा कोईन है और जिसाब से रैली चल लिए और पॉस्पेक्टिक के साब से तो तो अभी दोस्तों लोग आ चुके हैं यह ट्यारिक्स यूजटी के चार्ट पर यह वी बाइनस का है डेली का चार्ट है और प्राइस बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है काफी सावाँ से बहुत डाउन था प्राइस और इस समय बहुत 14973 का हाई बना चुका है प्राइस और थोड़ा से स्क्राइस करते हैं तो आगे का सीन क्लियर होगा कि आगे अच्छिन में प्राइस की मोमेंट कहां तक हम देख सकते हैं तो दोस्तों इसके पहले कि अगर बात करी यह तो प्राइस देखिए यहां से सब्सक्राइब कि निए और इस लेवल पर रेटकम यह ऐसलेवल से काफि उपर प्रेस दिकाल चुका है अगर यहां पर बेता कि सेरी यहां को ब्रेक की Already प्राइज ने इन देखे लोस्तों यह एक्चिन में कहता एक रेइस्टन्स था यहां पर देखे प्राइज के ऊपर तो गया नहीं फिर इसी रेंज के अंदर प्राइज मुव कर रहा था फिर इस लिए सिर्फ टक रहा है फिन नीच आया फिर यहां पर इसमें काफी आइसकी और भी तेही दे सकते हैं तो एक बार हम लोग डेटा पर गौर करते हैं कि डेटा क्या कहता है ट्यार एक किसका हाई कहां तर गया है यह आपको क्वाइन मार्किट कैप में देखना पड़ेगा वहापको कम्प्लीट डेटा मिल जाएगा दोस्तों तो तो मोग ट्य जरलन लेटा के देटा हम सामने है तु आप देख पा रहें से अभी हम लोग यहां पर मूब कर रहे है कि कहन मिर्क्रिट कैप के चार्ट के आप कॉर्डिंग लाइन टट बड़न हें और हाइब देख़ और है अंप इबर डोन के करेंट प्राइस पर देख लेते हैं 0.1221 का यह चल ला है और 24 अगर लो आई के बाद करें तो 0.1181 लो रहा है और 0.1268 का आई रहा है रेंकिंग बात करें तो 19 नंबर रैंक कर रहा है 19 पर है और और डेटेल में आप देख लेते हैं तो यहां पर आपको 7 days की बात करें तो low जो रहा है 0.1042 और high जो रहा है 0.1491 का 30 days की low high की बात करें तो 0.04872 और high की बात करें तो 0.1491 का रहा है 90 days की अगर बात करें high low की तो 0.02644 और high की बात करें तो 0.1491 का high रहा है 52 weeks का high low की बात करें तो 0.01203 और high की बात करें 0.1491 all time high की बात करें तो 0.3004 का high रहा है यह तीन साल पहले का high है यानि कि 2018 में जनवरी 5 को यह high बना था all time low की बात करें तो 4 साल पहले दोस्तों low बना था 2017 में 15 September को जो low था वह 0.001091 का low रहा है तो high दोस्तों भी 0.3 का high है और अभी हम लोग जो चल रहे हैं 0.12 पे चल ले हैं तो अभी बहुत rally बाकी है TRS के अंदर तो जबर्दस्त rally भी देखने को मिल सकती आने वाले समय में already जो channel था यह break हो चुका है long term scenario के साब से price उपर निकल चुका है नए high बना रहा है और अभी हम लोग पॉइंट 1 पे है दोस्तों पॉइंट 3 के reality हमें देखना बाकी है तो बिल्कुल आपनों वेट कीजिए long term कि सबसे अगर आप वस है अभी तो आप उसको hold करके रखिए अगर आप नए इंट्री लान चाहते हैं तो जहां आपको अच्छा correction देखना की मिले तो वहां पर एक नए इंट्री बन सकती है करेक्शन के फेज में पिर आप उसमें बने रह सकते हैं और अगर आप जानना चाहते हैं कि प्राइज में कहां तक खत्रा नहीं है तो खत्रा नहीं एक बात करें तो अभी देखिए यहां पे एक प्राइज कंसोलिडेट कर रहे एक ही जगह पे और यह जो लेवल आप मद्यगरे इस प्राइस के ऊपर अगर प्राइस मूव करते हैं नजी करेक्शन करेगा है डाउन प्या सकता है थोड़ा सा इस अा यह aplica लेवल के उपर अगर प्राइस बना रहता है कॉंटीन लगातार तो डंटेफिनल्स कि आगे दिखेंगे ऊपर जाते हो गैं यहным कोईन के बारे मैंने बताया XRP हो गया XLM हो गया और TRX हो गया यह तीनों ही बहुत ही favorite coin है सभी के लिए और सभी weight करते रहे इनकी performance को लेके तो definitely दोस्तों अगर आपको है portfolio के अंदर बिल्कुल बने रह सकते हैं नहीं है तो अच्छा जब करेक्शन मिल जाता है तो आप ले सकते हैं और इन चार्ट के अकॉर्डिंग आप आगे का प्लैन कर सकते हैं दोस्तों तो दोस्तों उमीद करते हैं आज का यह वीडियो काफी हेल्फुल रहा होगा आप सभी के लिए काफी मदद मिलने वाली इस वीडियो के माध्याम से आप समझ पाएंगे कि इन टोकन्स को आपको होल्ड करना चाहिए सेल करना चाहिए वह आपका डिसीजन है जो भी दोस्तों परफार्मेंस हो रही है एकॉर्डिंग टू चार्ट तिल देन टेकेर बाए बाए